हेलो गाइस, मेरे YouTube channel Pooja with education में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ मैथ का इम्पोर्टेंट सेशन मेंसुरेशन क्षेत्रमिति। तो गाइस, इसमें हम एकदम बेसिक ट्रिक से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे टाइप वाइज। तो मैं आपको एकदम बेसिक ट्रिक से चैप्टर वाइज कवर करा रही हूँ। तो गाइस, आप सभी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप सभी के पास वीडियो की नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलती रहे। तो गाइस, मेंसुरेशन से एग्जाम में ज़रूर से क्वेश्चन बनते हैं, तो ध्यान से समझिएगा और कॉपी में ज़रूर से आप नोट करते हुए चलिएगा। तो गाइस, कल हमने इसमें टाइप फोर से टाइप एट तक एकदम बेसिक ट्रिक से क्वेश्चन को सॉल्व किए थे और आज की इस वीडियो में हम टाइप नाइन से आगे के क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। ओके, तो चलिए सेशन को करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे देखिए टाइप नाइन का फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा। तो चलिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो दो एक केंद्रीय वृत्तों की परिधियाँ क्रमशः एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर तथा एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर है। इनके त्रिज्याओं में कितने का अंतर है? के कितना इजी क्वेश्चन है और इसमें हमको डायग्राम दिया है। तो देखिए इसमें हमको पूछा गया है केंद्रीय बिंदु के, तो केंद्रीय वृत्तों, तो ये इसका क्या हो जाएगा वृत्त। दो एक केंद्रीय वृत्तों की परिधियां, तो यहाँ देखिए ये इसका क्या हो जाएगा केंद्र के, और ये इसका क्या हो जाएगा दो वृत्त होंगे के, दो और एक वृत्त पूछा है तो दो और एक वृत्त दिया है हमको, और फिर यहाँ पे ये केंद्र बिंदु होगा और यहाँ पे देखिए ये इसके ये क्या होगी त्रिज्या होगी के, तो ये यहाँ से इसकी क्या गई है त्रिज्या, तो यहाँ पे ये आर वन ये इसकी त्रिज्या होगी और यहाँ पे ये इसकी त्रिज्या क्या हो जाएगी are to की त्रिज्या होगी के, तो ये यहाँ से are to की त्रिज्या होगी। और फिर इसमें देखिए हमको इसमें क्या बताना है इसका सेंटीमीटर, तो ये फर्स्ट सेंटीमीटर होगा और ये सेकंड सेंटीमीटर के, जो सेंटीमीटर हमको पूछा है उसमें हम क्या करेंगे माइनस करेंगे के, इतना सभी को क्लियर हुआ। और त्रिज्या हमको दी है one R one minus R two के। तो चलिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हमको क्या पूछा गया है इनके त्रिज्याओं में कितने का अंतर है, तो कितने का अंतर है, तो यहाँ हम फार्मूला से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो फार्मूला क्या होगा, R one minus R two बराबर और सात बटे में क्या रखेंगे, चौवालीस, और ब्रैकेट में हम रखेंगे C one minus C two के। तो ये इसका क्या होगा, फार्मूला होगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे हम इसमें क्या रखेंगे, हमको आर वन और माइनस are to बराबर सात बटा चौवालीस ब्रैकेट में C one minus C two. तो ये सी वन और सी टू क्या है, ये सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे हमको ये सी वन एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर दिया है और सी टू एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर दिया है के। तो यहाँ पे हम देखिए आर वन, आर वन और माइनस are to दिया है, तो यहाँ पे हम R one minus R two बराबर सात बटा क्या रखेंगे हम, चौवालीस, और फिर यहाँ पे हमको दिया है सी वन और सी टू की वैल्यू, हम इसमें रखेंगे, क्या रखेंगे, एक सौ छिहत्तर के और माइनस में एक सौ बत्तीस। अब यहाँ पे देखिए हम इसमें क्या करेंगे, तो सात बटे में चौवालीस इंटू के यहाँ हम माइनस कर लेंगे, यहाँ पे मल्टीप्लाई लगाएंगे और यहाँ पे इसमें माइनस कर लेंगे। तो देखिए छः में से हम दो माइनस करेंगे तो चार बच रहा है, तो यहाँ हम चार रखेंगे और सत्रह में से तेरह माइनस करेंगे तो इसमें भी चार बच रहा है। तो यहाँ पे कितना आया, चौवालीस के एक सौ छिहत्तर माइनस एक सौ बत्तीस करेंगे तो चौवालीस हमको इसमें मिल रहा है। और फिर देखिए चौवालीस और चौवालीस दिया है तो यहाँ पे हमको मल्टीप्लाई में दिया है, तो यहाँ से वैल्यू कैंसिल हो सकती है। तो ये चौवालीस से चौवालीस सेम वैल्यू है, कट जाएगी इसमें, चौवालीस से चौवालीस कैंसिल। फिर इसमें बचा क्या, इसमें सात बच रहा है, तो यहाँ पे देखिए सात सेंटीमीटर के, तो सात सेंटीमीटर इसका क्या बनेगा आंसर के। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। कितना इजी क्वेश्चन है और ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर से बनते हैं ओके। और इसमें हमको त्रिज्याओं में कितने का अंतर है, तो कितने का अंतर पूछा गया था, तो यहाँ पे सात सेंटीमीटर के, सात सेंटीमीटर इसका क्या होगा आंसर होगा ओके। हमने इसमें डायग्राम से समझे हैं और इसमें देखिए ये इसकी क्या होगी त्रिज्या, और दो वृत्त हमको दिए हैं इसमें, और ये इसकी त्रिज्या वन होगी और यहाँ पे ये त्रिज्या क्या होगी टू होगी ओके।
और फिर इसमें देखिए सेंटीमीटर, ये सेंटीमीटर टू होगा और यहाँ पे सेंटीमीटर ये क्या होगा, वन होगा। इतना सभी को क्लियर हुआ। और फिर देखिए बाहर इसमें हमको दिया है R one minus R two, तो यहाँ हमने R one minus R two और बराबर में सात बटा चौवालीस और C one minus C two bracket में रखेंगे। फिर यहाँ पे सात बटा चौवालीस दिया और एक सौ छिहत्तर माइनस एक सौ बत्तीस दिया है सेंटीमीटर हमको, माइनस करेंगे तो एक सौ चौवालीस, चौवालीस से चौवालीस कैंसिल, तो आंसर हमारा सात सेंटीमीटर होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सेकंड क्वेश्चन ये रहा, दो एक केंद्रीय वृत्तों की परिधियाँ क्रमशः एक सौ छियासठ सेंटीमीटर तथा 122 सेंटीमीटर है, इनकी त्रिज्याओं में कितने का अंतर। तो देखिए इस क्वेश्चन में भी हम फर्स्ट क्वेश्चन में जो फार्मूले लगाए थे हमने उसी फार्मूले से इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे हमने R one minus R two और बराबर में सात बटा चौवालीस ब्रैकेट में हम रखेंगे C one minus C two के, और फिर इसमें हम वैल्यू रख सकते हैं। तो इसमें हमको सेंटीमीटर कितना दिया है, एक सौ छियासठ सेंटीमीटर और 122 सेंटीमीटर दिया है। तो यहाँ हम रखेंगे सात बटा चौवालीस और इंटू यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो सी वन की वैल्यू हम क्या रखेंगे इसमें, तो हमको एक सौ छियासठ दिया है और माइनस सी टू की वैल्यू 122 दिया है तो हम यहाँ पे 122 रखेंगे। और फिर इसमें देखिए सात बटा एक सौ चौ सॉरी चौवालीस दिया है तो यहाँ पे हम मल्टीप्लाई रखेंगे और एक सौ छियासठ में से हम 122 माइनस करेंगे तो छः में से दो माइनस करेंगे चार बच रहा है और सोलह में से बारह माइनस करेंगे तो यहाँ पे भी क्या बच रहा है, चार बच रहा है। तो यहाँ पे देखिए सेम वैल्यू हमको इसमें मिल रही है तो यहाँ चौवालीस से चौवालीस कैंसिल, तो आंसर हमारा क्या बनेगा इसमें सात सेंटीमीटर के। तो ये इसका क्या बनेगा आंसर। कितना इजी क्वेश्चन था और डायग्राम हमको इसमें दिया है। तो यहाँ पे ये इसकी त्रिज्या आर वन और त्रिज्या are to होगी और सेंटीमीटर तो हमको इसमें दिया है, इसमें दो वृत्त दिए हैं हमको। तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो चलिए इसमें हमने टाइप नाइन के क्वेश्चन सॉल्व किए, अब इसमें हम टाइप दस के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, तो इसमें हम टाइप दस के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, चार वृत्ताकार कार्डबोर्ड जिनमें से प्रत्येक की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है, इस प्रकार व्यवस्थित है कि प्रत्येक कार्डबोर्ड अन्य दो कार्डबोर्ड को स्पर्श करता है। चारों कार्डबोर्ड से घिरे भाग का क्षेत्रफल क्या है? ओके, और यहाँ पे हमको डायग्राम दिया है, तो देखिए इस डायग्राम में हमको क्या दिख रहा है, तो यहाँ हमको चार वृत्ताकार के, तो चार वृत्ताकार कार्डबोर्ड जिनमें से प्रत्येक की त्रिज्या, तो यहाँ पे ये प्रत्येक की ये क्या है, इसमें त्रिज्या है। और यहाँ पे देखिए ये चार इसमें क्या है, ये वृत्ताकार है। ओके, तो चार ये क्या है, वृत्ताकार है। और इसमें हमको इस प्रकार व्यवस्थित है कि, तो यहाँ पे देखिए किस प्रकार से ये व्यवस्थित है, प्रत्येक कार्डबोर्ड अन्य दो कार्डबोर्ड को स्पर्श करता है। तो यहाँ पे देखिए ये वृत्त यहाँ पे दूसरे वृत्त को भी स्पर्श कर रहा है के इससे मिल रहा है यहाँ पे, और फिर यहाँ पे ये सेकंड थर्ड भी इसमें मिल रहा है और यहाँ पे भी ये मिल रहा है के स्पर्श कर रहा है चारों वृत्त के। इतना सभी को क्लियर हुआ। और यहाँ पे ये इसका क्या रहेगा, त्रिज्या, तो यहाँ पे ये इसकी क्या रहेगी, त्रिज्या। इतना सभी को क्लियर हुआ। तो ये चारों बोर्ड कार्डबोर्ड से घिरे हैं कि ये क्या है, चारों कार्डबोर्ड ये घिरे हुए हैं। और देखिए हम क्वेश्चन को आगे सॉल्व करते हैं, तो इसमें फार्मूला हम क्या लगाएंगे, भाग का क्षेत्रफल के, तो भाग का क्षेत्रफल हम रखेंगे इसमें छः बटा सात भुजा का स्क्वायर के ए का स्क्वायर, छः बटा सात ए का स्क्वायर। और फिर देखिए इसमें हम रखेंगे छः बटा सात और यहाँ पे ए का स्क्वायर है के ए का स्क्वायर, तो यहाँ हमको इसकी त्रिज्या क्या दी है, चौदह सेंटीमीटर दी है। तो यहाँ हम क्या रखेंगे, इंटू और ब्रैकेट में हम रखेंगे कितना, चौदह, तो चौदह का स्क्वायर हम रखेंगे के। इतना सभी को क्लियर हुआ। आगे देखिए यहाँ पे हम छः बटे में सात इंटू चौदह इंटू चौदह स्क्वायर दिया है तो हम डबल बार लिखेंगे चौदह इंटू चौदह के। फिर देखिए सात से चौदह कितने बार में ये कैंसिल हो रहा है, दो बार में, तो सात दूनी चौदह। और फिर इसमें देखिए चौदह इंटू दो करेंगे तो इसमें चौदह इंटू दो करेंगे तो ये हो जाएगा अट्ठाईस। और फिर देखिए यहाँ पे हम अट्ठाईस इंटू छः इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हमको कितना मिल जाएगा, आठ छिंग अड़तालीस का आठ, चार बचा और छः दूनी बारह और चार, बारह और चार कितना होगा? सोलह। तो यहाँ पे एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर के, तो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर ये इसका क्या बनेगा आंसर के। इतना सभी को क्लियर हुआ। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ हमने फार्मूला क्या रखे हैं, भाग का क्षेत्रफल बराबर छः बटा सात और भुजा का स्क्वायर ओके। तो यहाँ हमको दिया है चौदह ओके, तो चौदह का स्क्वायर रखेंगे और यहाँ पे दो बार पूछा तो हम दो ही बार इसमें चौदह इंटू चौदह रखेंगे। सात से चौदह दो बार में, तो इसमें क्या करेंगे, चौदह इंटू दो करेंगे अट्ठाईस और अट्ठाईस इंटू छः करेंगे तो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर। तो इसका भाग का क्षेत्रफल क्या होगा, एक सौ अड़सठ के। इतना सभी को क्लियर हुआ। आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, तो इसमें हम ग्यारह टाइप ग्यारह की क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, चौदह सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग के अंतर खींचे जाने वाले बड़े से बड़े वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे हमको इसमें डायग्राम दिया है, तो ये एक क्या है इसका, ये वृत्त है और यहाँ पे देखिए ये एक क्या है इसका वृत्त है और यहाँ पे हमको भुजा, तो ये देखिए यहाँ से ये इसकी क्या होगी, ये भुजा होगी, तो ये इसका क्या हो जाएगा भुजा। और फिर आगे देखिए इसमें हमको पूछा गया है, तो यहाँ पे वर्ग के अंतर अंतर खींचे जाने वाले बड़े से बड़े वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। तो यहाँ पे ये एक रेखा बिंदु है यहाँ पे, और इधर से ये क्या है इसकी त्रिज्या, तो यहाँ पे ये भुजा और यहाँ पे ए, इसका ए बटा दो रखेंगे ओके। इतना सभी को क्लियर हुआ। डायग्राम इसमें हमको दिया है, तो इसमें वृत्त और इसमें त्रिज्या और केंद्र बिंदु दी है ओके। तो चलिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं फार्मूले से। तो यहाँ पे हम वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, तो यहाँ पे हम वृत्त का क्षेत्रफल, इसका फार्मूला होता है इसमें ग्यारह बटे में क्या चौदह ओके। तो ग्यारह बटा चौदह इसका यहाँ पे हम फार्मूला रखेंगे और ए का स्क्वायर ओके। इतना सभी को क्लियर हुआ। तो आगे हम इसमें क्या करेंगे, तो यहाँ हमको ग्यारह बटा चौदह दिया है और भुजा का स्क्वायर, हमको इसमें भुजा का स्क्वायर कितना दिया है, चौदह सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग दिया है। तो यहाँ पे हम क्या रखेंगे चौदह, तो यहाँ इंटू क्या रखेंगे चौदह।
और यहाँ हम ब्रैकेट में ही रखेंगे इसका स्क्वायर और फिर देखिए ग्यारह बटे में चौदह इंटू और इसमें स्क्वायर में दिया है तो हम यहाँ पे डबल बार रखेंगे चौदह को। और फिर इसमें देखिए यहाँ पे कॉमन वैल्यू दी है चौदह और चौदह से ये कैंसिल होगा। फिर इसमें हमको बचा यहाँ पे क्या बचा, ग्यारह और चौदह बचा, तो दोनों का हम मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ हमको दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना मिलेगा, तो एक सौ चौवन हमको इसमें मिल जाएगा वर्ग सेंटीमीटर। ओके, तो ये इसका बनेगा आंसर। कितना इजी क्वेश्चन है। तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो गाइस मैं आपको एकदम बेसिक ट्रिक से क्वेश्चन को समझा रही हूँ और गाइस मुझे आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करेंगे तो मैं आप सभी के लिए एकदम बेसिक ट्रिक से और ट्रिक से भी क्वेश्चन को समझाऊंगी ताकि आप सभी के को एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करने में मदद मिल सके। ओके, तो यहाँ पे देखिए हमने फार्मूले और डायग्राम से ही समझकर इसमें क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं आगे। और वृत्त का क्षेत्रफल इसमें हम फार्मूले से ही क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ग्यारह बटा चौदह और एक का स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर। ओके, तो हमको भुजा का स्क्वायर कितना दिया है, चौदह सेंटीमीटर दिया है। तो हम यहाँ पे चौदह का स्क्वायर और बटे में देखिए यहाँ पे चौदह रखे हैं, तो यहाँ कॉमन वैल्यू दी है तो चौदह से चौदह ये कैंसिल, चौदह इंटू ग्यारह करेंगे तो एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर इसका क्या बनेगा आंसर। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। तो इसमें हमने टाइप ग्यारह के क्वेश्चन सॉल्व किए। अब इसमें हम टाइप बारह के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके, तो यहाँ पे हम टाइप बारह के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा। तो इसमें हम टाइप बारह के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो एक छोटे से छोटे वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा जिसके अंतः वृत्त का क्षेत्रफल 616 वर्ग सेंटीमीटर है। ओके, और यहाँ हम हमको डायग्राम दिया है। तो देखिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या रखेंगे इसका, तो टू आर स्क्वायर रखेंगे के टू आर स्क्वायर. और फिर यहाँ पे देखिए इसमें हम pi r square, pi r square बराबर, और इसमें हमको कितना वर्ग कितना दिया है इसमें 616 के, तो 616 दिया है। तो यहाँ पे हम 616 रखेंगे। और फिर आगे देखिए यहाँ पे हम इसमें आर स्क्वायर बराबर और यहाँ पे छः 616 और बटे में हम क्या रखेंगे, पाई के। तो बटे में हम क्या रखेंगे, पाई, और यहाँ पे हम इसमें इसका आर स्क्वायर बराबर इसमें हम क्या रखेंगे, तो 616 इंटू सात और पाई का मान क्या होता है, बाईस बटा सात होता है, तो यहाँ हमने सात और बटे में बाईस रखे हैं। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ। यहाँ पे यहाँ हम क्या करेंगे, तो देखिए यहाँ इसको हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ हमको चौदह का स्क्वायर हमको इसमें मिल रहा है। तो यहाँ पे इसमें देखिए क्या होगा, तो चौदह का स्क्वायर हमको दिया तो ये चौदह कैंसिल होगा, तो स्क्वायर से स्क्वायर ये कैंसिल होगा। ओके, तो यहाँ पे आर त्रिज्या बराबर क्या दिया है, चौदह, तो यहाँ हमको इसमें क्या मिल रहा है, त्रिज्या इसमें चौदह मिल रहा है। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। आगे देखिए, आगे इसमें हमको क्या करना है, तो यहाँ हमको इसमें पूछा गया है टू आर स्क्वायर के टू आर स्क्वायर पूछा है, तो इसमें हम क्या रखेंगे, वर्ग, वर्ग का क्षेत्रफल के, तो वर्ग का क्षेत्रफल, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, टू इंटू चौदह, तो यहाँ पे ये इसका स्क्वायर होगा के दो इंटू चौदह का स्क्वायर, तो यहाँ पे चौदह दूनी अट्ठाईस, तो अट्ठाईस का स्क्वायर होगा। और फिर देखिए अट्ठाईस का स्क्वायर कितना होता है, तो यहाँ पे हम अट्ठाईस का स्क्वायर कितना रखेंगे, सात सौ चौरासी वर्ग सेंटीमीटर के, तो ये वर्ग सेंटीमीटर में रहेगा। इतना सभी को क्लियर हुआ। तो यहाँ पे देखिए, तो फिर से समझा देती हूँ। तो यहाँ पे हमने क्या किए, बराबर में टू आर स्क्वायर रखे हैं और फिर देखिए पाई आर स्क्वायर बराबर हमको इसमें वृत्त का क्षेत्रफल कितना दिया है इसमें 616 वर्ग सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हमने 616 और देखिए आर स्क्वायर बराबर 616 बटे में पाई, और पाई का मान क्या होता है, तो पाई का मान होता है बाईस बटा सात। तो यहाँ पे हमने इसमें आर का स्क्वायर बराबर 616 इंटू सात बटा बाईस, यहाँ हमने इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ देखिए चौदह का स्क्वायर हमको इसमें मिल रहा है और स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, तो यहाँ हमको इसमें क्या मिल जाएगा, आर बराबर चौदह, ये सेंटीमीटर में रहेगा। ओके, तो आर बराबर चौदह सेंटीमीटर इसमें हमको मिल रहा है। फिर देखिए एक छोटे से छोटे वर्ग का क्षेत्रफल हमको क्या होगा इसमें पता करना है। तो यहाँ पे वर्ग का क्षेत्रफल हमने यहाँ पे रखे हैं दो इंटू चौदह का स्क्वायर, तो यहाँ पे चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस का स्क्वायर कितना होता है, तो अट्ठाईस का स्क्वायर होता है सात सौ चौरासी वर्ग सेंटीमीटर इसका क्या बनेगा आंसर। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, तो इसमें हम टाइप तेरह के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके, तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, यदि सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के अंदर बड़ा से बड़ा वर्ग बना हो तो उस वर्ग को छोड़कर वृत्त के शेष भाग का क्षेत्रफल क्या होगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये वृत्त हमको बड़ा से बड़ा दिया है के वर्ग बड़ा से बड़ा दिया है हमको इसका वर्ग। के और इसमें हम देखिए यहाँ पे हमको दिया है ये इसकी क्या होगी, ये त्रिज्या होगी। ओके, तो त्रिज्या यहाँ पे हम देखिए फार्मूला क्या रखेंगे इसमें हम भाग के वृत्त के शेष भाग का क्षेत्रफल क्या होगा, तो यहाँ पे इसका क्षेत्रफल होगा आठ बटा सात और आर का स्क्वायर के त्रिज्या का स्क्वायर। और फिर देखिए आगे हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। के तो देखिए आठ बटा सात और त्रिज्या हमको कितनी दी है इसमें सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के अंदर। के तो वृत्त के अंदर बड़ा से वर्ग बड़ा वर्ग के तो बड़ा से अंदर इसमें बड़ा से बड़ा वर्ग बना हो, तो यहाँ पे ये वृत्त है के वृत्त के अंदर ये वर्ग इसका दिया है, बड़ा से बड़ा वर्ग दिया है के और तो उस वर्ग को छोड़कर, तो उस वर्ग को छोड़कर वृत्त के शेष भाग, तो यहाँ पे वृत्त को, ये वृत्त को छोड़कर शेष भाग हमको इसमें पता करना कि इसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो भाग का क्षेत्रफल इसमें हम फार्मूला रखे हैं आठ बटा सात और त्रिज्या एक का स्क्वायर आर स्क्वायर के और देखिए आठ बटा सात बराबर यहाँ सॉरी इंटू रखेंगे, त्रिज्या हमको इसमें सात सेंटीमीटर दे रहा है तो यहाँ पे सात का स्क्वायर के इतना सभी को क्लियर हुआ। तो यहाँ पे देखिए हम इसमें क्या करेंगे, तो आठ बटे में सात इंटू यहाँ पे स्क्वायर में दिया है तो हम यहाँ पे सात डबल बार रखेंगे, सात इंटू सात, फिर इसमें सात से सात ये कैंसिल, तो इसमें हम क्या करेंगे मल्टीप्लाई, क्या बचा यहाँ पे आठ और सात बचा, तो दोनों का हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा सात इंटू आठ करेंगे तो इसमें हो जाएगा छप्पन के सती अट्टी छप्पन होता है तो ये किसमें रहेगा? वर्ग सेंटीमीटर में के तो वर्ग सेंटीमीटर इसका क्या बनेगा? आंसर। इतना सभी को क्लियर हुआ। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पे हमने भाग का क्षेत्रफल रखे हैं और डायग्राम को भी मैंने आपको एकदम बेहतरीन ट्रिक से समझाई हूँ। तो ये इसका क्या है? वृत्त के अंदर एक ये क्या है? इसका वर्ग है के तो ये इसका ये वर्ग है, सॉरी वृत्त है, और ये क्या है इसका? ये इसका वर्ग है और ये इसका क्या है? वृत्त है ओके। और इसमें हमको ये त्रिज्या खींची यहाँ से, ये त्रिज्या होगी इसकी ओके। इतना सभी को क्लियर हुआ। फिर इसमें हमने फार्मूला रखे हैं आठ बटा सात और त्रिज्या का स्क्वायर। फिर हमने वैल्यू इसमें सात दिया है तो सात का स्क्वायर, सात इंटू सात, और फिर देखिए सात से सात कैंसिल, तो सात इंटू आठ करेंगे तो छप्पन इसका आंसर होगा ओके। आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, तो इसमें हम टाइप चौदह के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, यदि 28 सेंटीमीटर भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज के तीनों कोणों पर तीन वृत्त इस प्रकार बने हो कि प्रत्येक वृत्त अन्य दो वृत्तों को छूता हो, तो इन तीनों वृत्तों से घिरे भाग का क्षेत्रफल क्या होगा। तो यहाँ पे आप देखिए डायग्राम में आपको दिख रहा होगा कि इसमें ये तीन क्या है, इसका वृत्त है ये के, तो तीनों यहाँ पे वृत्तों अन्य दो वृत्तों को छूता है, यहाँ पे स्पष्ट कर रहा है के, और ये इसका क्या है, त्रिभुज है के। तो समबाहु त्रिभुज दिया है और ये इसकी यहाँ से क्या होगी, इसकी त्रिज्या होगी के। तो देखिए फार्मूला हम क्या रखेंगे इसमें, भाग, भाग का क्षेत्रफल के फार्मूला क्या रखेंगे इसमें, भाग का क्षेत्रफल क्या होगा इसमें, देखिए एक बटा दो और फिर इसमें ब्रैकेट में हम रखेंगे दो रूट तीन माइनस पाई और इसमें आर का स्क्वायर ओके। तो ये इसका क्या बनेगा, फार्मूला ओके। इसी फार्मूले से हम क्वेश्चन को आगे सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम क्या रखेंगे, तो एक बटा दो और फिर ब्रैकेट में दो रूट तीन माइनस पाई का मान क्या होता है इसमें, तो पाई का मान होता है बाईस बटा सात। तो यहाँ पे हम बाईस बटा सात और यहाँ पे त्रिज्या हमको कितनी दी है, तो देखिए त्रिज्या हमको इसमें 28 सेंटीमीटर दिया है। तो 28 सेंटीमीटर भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज के तीनों कोणों का पर तीनों तीन वृत्त इस प्रकार है, तो ये इस प्रकार दिया है हमको।
और फिर देखिए पाई का मान तो इसका क्या होता है बाईस बटा सात, और फिर इसमें त्रिज्या हमको अट्ठाईस सेंटीमीटर दिया है तो यहाँ हम रखेंगे इसका स्क्वायर में दिया है तो यहाँ हम इसमें चौदह का स्क्वायर रखेंगे, ओके। तो यहाँ पे हम चौदह का स्क्वायर रखेंगे, ओके। इतना सभी को क्लियर हुआ। फिर देखिए आगे यहाँ पे हम क्या करेंगे, तो यहाँ हमको एक बटा दो इंटू और फिर इसमें हमको कितना मिल जाएगा, यहाँ पे कितना मिल जाएगा, दो इंटू रूट थ्री दिया है, तो यहाँ इसको हम सॉल्व करेंगे तो एक पॉइंट सात तीन के एक पॉइंट सात तीन हमको इसमें मिलेगा। और देखिए चौदह का स्क्वायर दिया है तो यहाँ पे हम क्या रखेंगे, दो बार दिया है तो स्क्वायर दिया है तो हम दो बार इसमें चौदह रखेंगे, चौदह इंटू चौदह, ओके। इतना सभी को क्लियर हुआ। फिर इसमें देखिए यहाँ पे हमको इसमें कितना मिल जाएगा, तो यहाँ हमको मिल जाएगा दो पॉइंट दो दो और बटे में चौदह और इंटू चौदह इंटू चौदह रखेंगे, ओके। फिर देखिए यहाँ पे हमको क्या करना है, तो ये चौदह से चौदह तो ये कैंसिल, दो पॉइंट दो दो इंटू चौदह इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हमको आंसर कितना मिलेगा, तो यहाँ पे हमको आंसर मिल जाएगा इकतीस पॉइंट जीरो आठ वर्ग सेंटीमीटर, ओके। तो ये किसमें रहेगा, सेंटीमीटर में, ओके। इतना सभी को क्लियर हुआ। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे हमने भाग का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या रखे हैं, एक बटा दो और ब्रैकेट में रूट सॉरी दो रूट तीन माइनस पाई आर का स्क्वायर। फिर इसमें देखिए एक बटा दो ब्रैकेट में दो रूट तीन माइनस पाई का मान बाईस बटा सात होता है और फिर इसमें चौदह का स्क्वायर, इसकी त्रिज्या हमने यहाँ पे चौदह का स्क्वायर अट्ठाईस सेंटीमीटर दिया है, तो यहाँ हमको स्क्वायर में पूछा तो हम चौदह का स्क्वायर ही लगाएंगे। और फिर देखिए एक बटा दो इंटू और यहाँ पे दो इंटू रूट माइनस बाईस बटा सात, तो यहाँ इसको सॉल्व करेंगे तो एक पॉइंट सात तीन इसमें हमको मिल रहा है। और फिर इसमें स्क्वायर में दिया है तो चौदह हम दो बार में रख लेंगे, चौदह इंटू चौदह। और फिर देखिए यहाँ पे हमने इसमें सॉल्व किए तो हमको इसमें कितना मिलेगा, दो पॉइंट दो दो बटे में चौदह इंटू चौदह इंटू चौदह, चौदह से चौदह ये कैंसिल, तो यहाँ पे दो पॉइंट दो दो चौदह इन दोनों वैल्यू का मल्टीप्लाई करेंगे तो इकतीस पॉइंट जीरो आठ वर्ग सेंटीमीटर इसका क्या बनेगा आंसर। ओके, हमको इसमें पूछा गया था तो इन तीनों से घिरे भाग का क्षेत्रफल, इकतीस पॉइंट जीरो आठ वर्ग सेंटीमीटर होगा। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। उम्मीद करती हूँ सारे क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो गाइस मेंसुरेशन चैप्टर बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है एग्जाम के लिए, तो ध्यान से समझिएगा और कॉपी में आप ज़रूर से नोट करते हुए चलिएगा। ओके, तो चलिए आज की क्लास हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।